दोस्तों, यह है मेरे पास में एक samsung का फ़ोन और यह है मेरे पास में एक vivo का फ़ोन और यह है मेरे पास में एक mi company का फ़ोन और यह है मेरे पास में एक realme company का फ़ोन और यह है मेरे पास में एक oppo company का फ़ोन और यह है मेरे पास में एक OnePlus company का फ़ोन और यह है मेरे पास में एक टेक्नो कंपनी का फ़ोन। और आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं आप इन सभी mobile फ़ोन को अपनी tv के साथ में कैसे connect कर सकते हैं एक सिंपल से तरीके की मदद से। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं बंटी टेक यूट्यूब चैनल। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं without wasting any time. So let's get started.
दोस्तों, आपके पास में किसी भी कंपनी का mobile फ़ोन हो, मैं आपको जो ट्रिक बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर, अगर आप उस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हैं और वीडियो को एंड तक देखते हैं तो आपका mobile फ़ोन आपकी tv के साथ में बहुत ही आसानी से कनेक्ट हो जाएगा। सबसे पहले आपको अपनी tv का रिमोट ले लेना है। tv के रिमोट में आपको एक होम का बटन मिलेगा, कुछ इस तरीके से आपको एक बार होम के बटन पर क्लिक करना है। आपको ऊपर की साइड में एक सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, रिमोट की मदद से आपको इस सेटिंग वाले ऑप्शन पे आना है और ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे पहला ऑप्शन मिलेगा नेटवर्क एंड इंटरनेट का, आपको दोबारा से ओके पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको वाईफाई को चालू कर लेना है। वाईफाई चालू करने के बाद में आपको अपना mobile फ़ोन ले लेना है और अपने mobile फ़ोन में डाटा चालू कर देना है और मोबाइल हॉटस्पॉट चालू कर देना है। मोबाइल हॉटस्पॉट चालू करने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना मोबाइल के हॉटस्पॉट का पासवर्ड देख लेना है और उसके बाद में आपको अपने mobile फ़ोन के गूगल प्ले स्टोर ऐप में आ जाना है। गूगल प्ले स्टोर ऐप में आने के बाद में आपको सर्च करना है गूगल होम, आपको ये वाला एप्लीकेशन मिलेगा। ये एप्लीकेशन आपको अपने mobile फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद में आपको अपने tv के अंदर जो आपने अपने मोबाइल का हॉटस्पॉट चालू किया है वो वाला वाईफाई आपको अपने tv के अंदर कनेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने अपने गैलेक्सी S twenty F E five G जो मैंने अपने फ़ोन का हॉटस्पॉट चालू किया है वो वाईफाई मैंने अपने tv के अंदर सक्सेसफुली कनेक्ट कर लिया है। अब मैं गूगल होम एप्लीकेशन को ओपन करता हूं और यहां पे मैं गेट स्टार्टेड पे एक बार क्लिक करता हूं। उसके बाद मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूं, यहां पे मैं अलाउ कर देता हूं और कोई भी एक गूगल अकाउंट को सिलेक्ट कर लेता हूं। उसके बाद मैं ओके पे क्लिक करता हूं। ओके पे क्लिक करने के बाद में नीचे की साइड में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा डिवाइसेस का। तो दोस्तों मैं यहाँ पे डिवाइसेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे एक tv का ऑप्शन मिलेगा, tv के ऑप्शन पे एक बार क्लिक करता हूं और उसके बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा cast my screen का। तो मैं cast my screen पे क्लिक कर देता हूं। उसके बाद मैं cast स्क्रीन पे एक बार क्लिक कर देता हूं और यहां पे स्टार्ट now का ऑप्शन आ चुका है। अब मैं स्टार्ट now पे जैसे ही क्लिक करता हूं उसके कुछ ही सेकंड बाद मेरा mobile फ़ोन मेरे tv के साथ में बहुत ही आसानी से कनेक्ट हो चुका है और आप भी इस ट्रिक की मदद से अपने फ़ोन को अपने tv के साथ में कनेक्ट कर सकते हैं।